Hello friends, welcome to Radhika recipe. आज पता है मैं आपके लिए क्या लाई हूँ? चाइनीज वेज dry manchurian. बहुत टेस्टी, बिल्कुल बाजार जैसा और कोई लंबा चौड़ा काम नहीं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑल को अनेबल कर लीजिए ताकि मेरी अपकमिंग जितनी भी वीडियोस हैं आपको फ्री में देखने को मिले। तो फटाफट से बनाते हैं अपना tasty tasty dry Manchurian. Friends, इसके लिए नॉर्मली लोग क्या करते हैं, ग्रीन वाली कैबेज लेते हैं। मैं जो प्रेफर जो है पर्पल वाली करती हूँ। आ, पता नहीं क्यों मेरे को इसका टेस्ट ज्यादा अच्छा लगता है। इसके दो बेनिफिट्स हैं, एक तो ये हेल्दी बहुत है और एक ये इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ऐसे मैंने एक कप ये ले लिया है और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको कितना बारीक चॉप किया है। ये देखिए, आपको बारीक ही करना है फ्रेंड्स, ठीक है। इसमें ऑरेंज वाली कैरेट डाली है, आजकल जैसे सीजन नहीं है तो आप रेड वाली कैरेट भी डाल सकते हो। जो कैबेज है उसकी क्वांटिटी आपको ज्यादा डालनी है फ्रेंड्स और जो बाकी सब्जी है उसकी क्वांटिटी कम डालनी है। ये देखिए, इस तरह से मैंने कैप्सिकम लिया, इसको भी बारीक चॉप किया है, ये भी हम हाफ डालेंगे। आधी चीजें हम रखेंगे बाद में अपने इसको सौटे करने के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने गार्लिक और ऐसे ग्रीन हरी मिर्च को ऐसे चॉप करा है। इसको भी जिस हिसाब से आपको टेस्ट इसका अच्छा लगता है वो आप इसमें डाल सकते हैं। वैसे तो मंचूरियन में लहसुन के बिना तो फ्रेंड्स फ्लेवर ही नहीं आता इसमें, तो आप जितना ज्यादा डालेंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा। ये मैंने अनियन को चॉप करके रखा हुआ है, ये भी आप डाल सकते हैं अंदाजे से। ये देखिए, मैंने टू टेबल स्पून डाले हैं नॉर्मल वाले प्याज और थोड़े से मैं डालूंगी इसमें ये ग्रीन अनियन है फ्रेंड्स, वो डाले हैं थोड़े से, इससे बहुत अच्छा हमारा फ्लेवर आता है। और लास्ट में हमारी वेजिटेबल है, ये भी ग्रीन अनियंस की जो पीछे वाली लीव्स होती है ना, उसको मैंने चॉप कर लिया था। कुछ हम गार्निश के लिए रखेंगे और कुछ हम इसमें डालेंगे। इसका बिलीव मी फ्रेंड्स बहुत अच्छा टेस्ट आता है हमारे मंचूरियन में। इसको फिर हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना हमारा dry manchurian का ये मिक्सर जो है, कितना कलरफुल लग रहा है। बस एक चीज का आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ये बहुत ज्यादा बारीक चॉप करना है। कई लोग इसमें बीन्स भी डालते हैं फ्रेंड्स, गोभी भी डालते हैं, फूल गोभी, लेकिन फूल गोभी का ना टेस्ट मंचूरियन में बहुत अच्छा नहीं आता। ये देखिए, इस तरह से हमें बारीक चॉप करना है। अब इसमें फटाफट से डालेंगे अपने मसाले जो हमने डालने हैं। इसमें डालेंगी मैं थोड़ा सा नमक, बहुत कम डालेंगे फ्रेंड्स क्योंकि सॉसेज में ऑलरेडी हमारे नमक होता है। वन फोर टीस्पून सॉल्ट, थोड़ा सा काली मिर्च two pinch, one four teaspoon friends cornflour. ऐसे ये देखिए कॉर्नफ्लोर आता है, बाइंडिंग के लिए हम ये डालेंगे, और वन टेबल स्पून मैदा, ताकि इसकी कोटिंग जो है अच्छे से हो जाए। हम इसको फटाफट से मिक्स करेंगे। बाइंडिंग के टाइम फ्रेंड्स अगर आपको लगे कॉर्नफ्लोर कम है तो हम थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और मैदा फिर डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक आपको ज्यादा नहीं डालना फ्रेंड्स क्योंकि हम इसमें सॉसेस भी डालेंगे तो फिर वो जो है बहुत ज्यादा सॉल्टी हो जाएगा। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। ये देखिए, हम बहुत कम पहले थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, इसको मिक्स करेंगे। पानी कम ही डालना है फ्रेंड्स स्टार्टिंग में, नहीं तो क्या है हमें बहुत ज्यादा लिक्विड ही नहीं चाहिए, हमें सिर्फ बाइंडिंग के लिए इसमें पानी डालना है। ये देखिए, ये अभी बाइंडिंग इसमें हुई नहीं है, हम इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और थोड़ा मैदा और डालेंगे।
ये देखिए वन फोर टीस्पून कॉर्नफ्लोर और वन टेबल स्पून मैदा और डालेंगे। ये देखिए फिर हम देखेंगे इसकी बाइंडिंग फिर अच्छे से होगी। इसकी कॉर्नफ्लोर से क्या है, ये आपस में जो बॉल्स हैं वो टूटेंगे नहीं, मैदे से इसकी कोटिंग हो जाएगी। बिलीव मी फ्रेंड्स, मंचूरियन में क्या होता है, इसकी तो बॉल्स भी बहुत टेस्टी लगती हैं। अब हम इसकी बॉल्स बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा मिक्सचर जो है, मतलब देखो कितनी अच्छी इसमें बाइंडिंग हो जाएगी। मैं आपको भी दिखाती हूँ कि बॉल्स कैसे बनेंगी। और लास्ट में इसमें मैं डालूंगी थोड़ी सी टमाटो केचप, थोड़ा सा चटपटापन देने के लिए, बहुत कम। ये देखिए बस वन टीस्पून टमाटो केचप। बहुत से लोग फ्रेंड्स इसमें सोया सॉस वगैरह भी डालते हैं, बट उसकी जरूरत नहीं होती। जब तक मैंने मिक्सचर रेडी कर रही थी फ्रेंड्स, मैंने ऑयल गरम करने रख दिया है बॉल्स को फ्राई करने के लिए। अब फटाफट से हम इसकी बनाते हैं बॉल्स। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ऑयल गरम करने रख दिया है। ऑयल ऑलमोस्ट मेरा ये देखिए गरम हो चुका है। हम इसको बहुत ज्यादा हाई फ्लेम पे नहीं बनाएंगे, हमारे बॉल्स जो है बाहर से तो फ्राई हो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो ये देखिए मैं आपको बताती हूँ, आप बॉल्स के जो साइज है फ्रेंड्स अपने हिसाब से बना सकते हो, छोटे बड़े। ये देखिए मैं इस तरह से छोटे बॉल ले रही हूँ, बहुत ईजिली बाइंड हो जाते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से हम इसको डालेंगे। इसमें हमने कॉर्नफ्लोर और मैदा डाला हुआ है तो हमारे बॉल्स जो है वो टूटेंगे नहीं। ये देखिए आप छोटी बड़ी अपने हिसाब से कर सकते हो फ्रेंड्स। ये देखिए बहुत ध्यान से, क्योंकि ऑयल का काम है। इस तरह से हम अपनी सारी बॉल्स जो है ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। बिलीव मी फ्रेंड्स, आप ये पर्पल वाली कैबेज से बनाकर देखिए, आपके मंचूरियन में चार चांद लग जाएंगे और सब आपसे पूछेंगे कि आपके मंचूरियन में तो बिल्कुल बाजार जैसा टेस्ट आ रहा है। और एक चीज और फ्रेंड्स, स्प्रिंग अनियन जरूर डालिएगा और गार्लिक। ये मंचूरियन की जिसे कहते हैं ना यू एस पी है, ये वो चीज है। बिना स्प्रिंग अनियन और गार्लिक के बिना हमारा जो मंचूरियन है उसमें फ्लेवर ही नहीं आता। बाजार वालों को तो फ्रेंड्स पता ही नहीं होता कि उन्होंने सब्जियां कैसे वॉश करी हैं, कैसे काटी हैं। ठीक है, मैं ये नहीं कहती कि मार्केट का नहीं खाना चाहिए, but once in a while आप खा सकते हो और खाना भी चाहिए। रोज रोज मम्मी को क्यों तंग करे, बट कभी कभी बाहर का चल जाता है, लेकिन तो वैसे घर का ही खाना चाहिए, चाहे कुछ भी बनाओ। और ऐसा तो है नहीं कि आजकल हम घर पे कुछ नहीं बना सकते, बहुत आसान हो गया है रेसिपीज के बारे में जानना, क्यों है कि नहीं। ये देखिए इसको बहुत ध्यान से हम हिलाएंगे, आप खुद देखेंगे हमारे मंचूरियन का जो कलर है बहुत सुंदर आएगा। ऐसा नहीं है कि आप ग्रीन कैबेज का नहीं बना सकते मंचूरियन, बट फ्रेंड्स जैसे आजकल कहते हैं कि उसमें एक कीड़ा होता है, मतलब very dangerous for our health, तो लेकिन ये पर्पल कैबेज में नहीं होता। ये हमारी ग्रीन लीफी जितनी भी वेजिटेबल्स हैं, स्पेशली जो कैबेज है उसमें होता है। तो रिस्क क्यों लेना फ्रेंड्स। इसको हमें ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, अच्छे से लाल करना है। ये देखिए अभी ये हुआ नहीं है, हम इसको अच्छे से लालीपन में लेके आएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बॉल्स जो है मेरी इस तरह से हमें करारापन लाना है अपनी बॉल्स में। इसको अच्छे से स्ट्रेन करेंगे। बहुत हाई फ्लेम पे नहीं बनाना फ्रेंड्स इसको, नहीं तो बॉल्स जो अंदर से कच्ची रह जाएंगी, क्योंकि हमने इसमें मैदा भी डाला हुआ है, कॉर्नफ्लोर भी डाला हुआ है। मीडियम गैस पे बनाएंगे। पहले एक बार ऑयल गरम कर लेंगे, फिर उसके बाद इसको मीडियम से लो कर देंगे।
इस तरह से अपनी बची हुई भी बॉल्स हम निकाल लेते हैं। बहुत आसान है फ्रेंड्स, बस एक बारी सब्जियां चॉप करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, वही टाइम टेकिंग है। लेकिन आजकल तो जैसे चॉपर हो गए या कोई भी कटर हो गए, उससे बहुत आसान हो गया हमारे लिए इस तरह की डिशेस बनाना। पहले तो एक झंझट ही लगता था, बच्चे बोलते थे ना स्पेशली, पता नहीं मुझे तो लगता था, कई बार बेटा बोल देता मम्मा आज मंचूरियन बनाओ, तो लगता था कौन पहले सब्जियां काटे छोटी छोटी बारीक बारीक, और स्पेशली लहसुन वगैरह कितना मुश्किल है। और आजकल बस लगता है दो मिनट बेटा, बस सब्जियां कटी और फटाफट से आधे घंटे के अंदर अंदर हमारा मार्केट जैसा मंचूरियन रेडी, और वो भी साफ सुथरा। ये देखिए फ्रेंड्स, बॉल्स जो हमारे रेडी हो गए। देखिए इसको तो आप कच्चा ऐसे भी खा सकते हो। तो फटाफट से इसको तड़का लगाते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैंने ऐसा चौड़े वाला लिया है ताकि अच्छे से हमारी जो जितनी भी ग्रेवी है हमारे मंचूरियन को अच्छे से ड्रेप कर सके। तो फटाफट से इसमें मैं डालती हूँ एक टेबल स्पून ऑयल। ऑयल आप कोई भी ले सकते हो फ्रेंड्स, वेजिटेबल ऑयल बहुत कम, क्योंकि ऑलरेडी हमारे बॉल्स में ऑयल है। इसमें मैं डालूंगी लहसुन और हरी मिर्च, वो भी आप अपने हिसाब से जितना कम ज्यादा पसंद करते हो। इसको हल्का सा हम सौटे करेंगे। इसको फ्रेंड्स हमें हल्का सा सौटे ही करना है, बहुत ज्यादा लाल नहीं करना। जैसे हम नॉर्मली नॉर्थ इंडियन अपनी जो सब्जियां होती हैं वैसे वाला हमें नहीं करना, बस हल्का सा सौटे हो गया। अब मैं इसमें डालूंगी अपने ये जो स्प्रिंग अनियंस के मैंने अनियन काटा था, ऊपर वाला हिस्सा अनियन वाला, वो डालूंगी। और थोड़ा सा जो हमारा नॉर्मल वाला प्याज है वो भी थोड़ा सा डालूंगी। इसको फटाफट से सौटे करेंगे, बस हल्का सा सौटे ही करना है। सब्जियां इसमें बहुत कम डालनी है फ्रेंड्स, ज्यादा नहीं डालनी है, और बस इसको स्लो गैस पे बनाना है। फटाफट से हम डाल देंगे अपनी सब्जियां। ये देखिए शिमला मिर्च थोड़ी सी, थोड़ी सी हमारी कैरेट। इसको फटाफट से हिलाएंगे हम। इसमें फटाफट से मैं डालूंगी थोड़ा सा नमक, बहुत कम फ्रेंड्स, थोड़ी सी काली मिर्च एक पिंच। फ्रेंड इस तरह से मैंने चिली सॉस ली है, बहुत थोड़ी सी चिली सॉस क्योंकि हमने ऑलरेडी ग्रीन मिर्च डाली हुई है। थोड़ी सी सोया सॉस, थोड़ी सी tomato ketchup one tablespoon और one teaspoon vinegar, white vinegar. इसको फटाफट से हम हिलाएंगे। ये देखिए अब इसमें मैं डालूंगी हाफ कप पानी। इसको फटाफट से हम हिलाएंगे। ये देखिए पहले मैंने थोड़ा डाला, अब पूरा डाल दूंगी। जैसे ही पानी डाला फ्रेंड्स, इस तरह से देखिए मैंने एक घोल बनाया है कॉर्नफ्लोर का, एक टीस्पून कॉर्नफ्लोर और मैंने टू टेबलस्पून पानी डाल के इसको ऐसे पेस्ट बना लिया। ये देखिए वो हम इसके पानी में डाल देंगे ताकि अच्छे से हमारी कोटिंग जो है हमारी मंचूरियन में लग जाए। इसको फटाफट से हम डाल देंगे। ये देखिए और फटाफट से इसको हिलाएंगे। इससे होगा क्या, ग्रेवी जो है हमारी गाढ़ी हो जाएगी। साथ ही हम अपनी डाल देंगे ये मंचूरियन वाली बॉल्स ताकि अच्छे से जो ग्रेवी है इसमें लिपट जाए। ये देखिए बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स, बिलीव मी। अगर हमने इसको पतले वाला ग्रेवी वाला बनाना है तो हम पानी इसमें ज्यादा डालेंगे, हमने dry manchurian बनाना है तो हमने इसको अच्छे से सुखा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इसको अच्छे से ड्राई करेंगे। ये फ्रेंड्स गरम गरम खाने का ही मजा है, फ्रेश फ्रेश, बिल्कुल फ्रेश। माइक्रो में गरम करके बाद में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता।
रेडी है हमारा मंचूरियन, ये देखिए। और करते हैं इसकी प्लेटिंग। गार्निश करेंगे हमारे स्प्रिंग अनियन से। ये जो हमने काटे थे ना पहले रखे थे, इसके बिना तो मजा ही नहीं है इसका। ये देखिए, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल लग रहा है, कहीं से कुछ कमी है। अब आपके बच्चे कभी भी नहीं कहेंगे कि मम्मा हमको मार्केट वाला ड्राई मंचूरियन खाना है। तो रेडी है हमारा ड्राई मंचूरियन। देखा कितना झटपट से बन गया। फटाफट से सब्जियां काटी और सॉसेस डाली, बॉल्स बनाई और फटाफट से उसको तड़का लगा दिया। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी को घर पे ट्राई जरूर करिएगा। मेरी रेसिपी को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, नीचे कमेंट सेक्शन पे जरूर बताइएगा आपने ये रेसिपी बनाई और कैसी बनी, और अगर कोई आपकी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अपनी नेक्स्ट रेसिपी पे। तब तक खाते रहिए, हेल्दी खाते रहिए, मजे करते रहिए, भगवान की पूजा करते रहिए। Bye friends.